नमस्कार दोस्तों, MagicKitchenMasala में आपका स्वागत है। MagicKitchenMasala में बनने जा रहा है आज टिक्की, वो भी बहुत ही नए तरीके से, जो आपने बहुत बार खाई होंगी, पर एक बार इस तरीके से बनाकर खाएँगे तो बच्चे उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे। चलिए देखिए मैं कैसे बनाती हूँ टिक्की। यहाँ देखिए मेरे पे सुबह की बची हुई सब्जियाँ हैं, आलू गोभी की, और हरे प्याज कटे हुए हैं थोड़े से, और दो बड़े प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। अदरक और हरी मिर्च को बारीक कूट लिया है और हरा धनिया को काट लिया है। अब एक पैन में बिना तेल के ही इनको अच्छे से गरम करके जितना हो पानी सुखा लेंगे। ये नहीं कि चार पाँच दिनों की सब्ज़ी यूज़ करें आप, जैसे सुबह की सब्ज़ी है कोई नहीं खाने वाला हो तो इस तरीके से बनाकर खाएं, बहुत ही tasty नाश्ता जब भी मन करे। और इस तरीके से मैं जब गर्म हो गया तो इसे मैसर की मदद से अच्छे से फोड़ ले रही हूँ, बिल्कुल बारीक बारीक। अब यहाँ देखिए सारे अच्छे से फूट चुके हैं आलू, कोई भी लम्स नहीं रहे। अब यहीं बारीक कटे हुए प्याज डाल दूँगी बिना भुने, अदरक और हरी मिर्च भी डाल देंगे और हरे प्याज बारीक कटे हुए। जो भी चीज़ आप डालना चाहें वो डालें और नहीं तो स्किप कर सकते हैं। अच्छे से इन्हें मिला लेंगे और दो तीन मिनट तक इसे अच्छे से बना लेंगे, खूब अच्छे से मिश्रण को पका लेंगे। मतलब देखिए यहाँ आप ज़रूरी नहीं है कि टिक्की ही बनाएं, इस मिश्रण को आप आलू के पराठे में यूज कर सकती हैं, आलू की कचौड़ियाँ बना सकती हैं। ज़रूरी नहीं है कि मैं टिक्की बना रही हूँ, इस तरीके से बच जाए कोई भी चीज़ तो आप यूज करें, फेंके ना। और हरा धनिया डाल दिया है मैंने। इस मिश्रण को अच्छे से मिला लेंगे। आलू की कचौड़ी में भी भरकर खाएं। एक चम्मच ऊपर से सौंफ डाल के ये तैयार है। पर मैं यहाँ आलू की टिक्की बना रही हूँ तो सौंफ नहीं डालूँगी। और ये ठंडा हो चुका है, करीब दस मिनट तक मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था। और इसे अब हाथ से मिला लेंगे अच्छे से, देखेंगे कहीं गांठे वाँठे तो नहीं है, अगर होंगी तो हाथ से फोड़ लेंगे।
यहाँ दो चम्मच चावलों का आटा डाल रही हूँ मैं क्रिस्पी के लिए, और दो चम्मच अरारोट पाउडर डाल दूँगी मैं। कोई भी परचूने की दुकान में आपको मिल जाएगी अरारोट पाउडर आराम से, बिना ताम झाम के इस तरीके से बनाकर खाएं जब भी मन करे आपका। और सारे आटों को मिला लेंगे, अरारोट पाउडर और चावल के आटा अच्छे से मिश्रण को अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए मिल चुका है अच्छे से। अब इन्हें नींबू के आकार से थोड़ी सी बड़ी लेंगे लोई, टिक्की की शेप बनानी है थोड़ी मोटी मोटी। तो ये उंगलियों की मदद से अच्छे से शेप दे दे और बीच में दबा दे, इस तरीके से शेप दे दे और अच्छे से बीच में उंगलियों की मदद से दबा दे। बस ये यही करना है। और सेम पैन में मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ, आप देसी घी से भी बना सकती हैं। और डीप फ्राई करेंगे आलूओं को, एक एक करके डालते जाएंगे सेकने के लिए। आप चाहें तो टिक्की की बजाय आलू के पराठे बना लें इस मिश्रण से, आलू की कचौड़ियाँ भी बन सकती है, पर मैं बच्चों के लिए आज टिक्की बना ले रही हूँ। अब ये सीख चुका है तो अच्छे से अलट पलट के करारे करारे सेकेंगे। ये थोड़ा थोड़ा ज़्यादा खड़ा हो गया है, आपको जितना भी करारे सेकना हो अलट पलट के अच्छे से सेक लें। यहाँ देखिए खूब अच्छे से सिक चुका है और कोई भी ऐसा नहीं है कि फटा हो। कितना बढ़िया करारे करारे सिक के तैयार है। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लें। और जो बचे हैं उनको अच्छे से बीच में करके सेक लें और इन्हें भी निकाल देंगे एक एक करके इस तरीके से।
जितना भी खरा आपको सेकना हो उतना सेक लें। मैंने थोड़ा खरे खरे सेके हैं, मतलब करारी करारी। यहाँ देखिए, आपको जितने भी टिक्की डालनी हो डाल के इसमें डाल दें मीठी दही। चीनी डाल के दही को मीठा कर लिया है मैंने। ऊपर से डालें दही और मीठी चटनी, जितना भी आपको मीठा खाना। नमक मैंने इसलिए नहीं डाले क्योंकि सब्ज़ी में नमक तो होता ही है और टिक्की हमेशा थोड़ा सा कम नमकीन होता है। अब यहाँ डाल दें हरी चटनी। बस तैयार है टिक्की खाने के लिए। आपको ये कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट करके बताएँ। बची हुई सब्जियों से टिक्की। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी ना करें और बेल आइकन दबाएँ जिससे आपको मेरी वीडियो की फ्री नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। एक नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।